नमस्कार दोस्तों, Uttarakhand के chamoli डिस्ट्रिक्ट से बहुत अनफॉर्चुनेट खबर आई है। अलेजिडली नंदा देवी Glacier का एक पार्ट टूट गया जिसकी वजह से एक बाढ़ आ गई, flash floods ट्रिगर हो गए। इस टाइम पे, जिस टाइम पे मैं वीडियो बनाने लग रहा हूं, लेटेस्ट अपडेट ये है कि 15 से ज्यादा लोग अपनी जान खो चुके हैं, 100 से ज्यादा लोग अभी भी मिसिंग हैं और दो बड़े हाइड्रो पावर प्लांट्स पर भारी नुकसान पहुंचा है इस डिजास्टर की वजह से। ये पहली बार नहीं है कि ऐसा डिजास्टर हुआ है, 2013 के डिजास्टर की याद दिलाता है और ना ही ये आखिरी बारी है कि ऐसा डिजास्टर होगा। इनफैक्ट Climate Change की वजह से आने वाले समय में ऐसे डिजास्टर्स और भी ज्यादा फ्रीक्वेंट बनते जाएंगे और, और भी ज्यादा खतरनाक बनते जाएंगे। तो मैं बहुत जरूरी समझता हूं इस पर एक वीडियो बनाना ताकि हम आने वाले समय के लिए प्रिपेयर्ड रह सकें। अभी तक हमारे पास इस चीज को लेकर 100% श्योर शॉट इंफॉर्मेशन नहीं है कि ये डिजास्टर एक्चुअली में हुआ क्यों, क्या रीजंस हैं एग्जैक्टली ये होने के, लेकिन कई एक्सपर्ट्स का मानना है इस चीज के पीछे एक फिनोमिना है जिसे कहा जाता है GLOF, glacial lake outburst flood. इससे पहले मैं आपको एक Glacial Lake Outburst Flood के बारे में समझाऊं, थोड़ा बेसिक से शुरू करते हैं। Glacier क्या होता है आप सब जानते होंगे ऊपर ऊपर से कि Glacier क्या होता है। आपके दिमाग में एक पिक्चर आती होगी ऐसी सी कोई जब आप Glacier को इमेजिन करते होंगे, लेकिन एग्जैक्टली क्या होता है Glacier? Glacier दोस्तों बेसिकली आइस होती है, बहुत सारी आइस जो इकट्ठी हो गई है, कलेक्ट हो गई है over thousands of years. One of the oldest glaciers की एज है 30,000 साल। ये Glaciers की आइस मतलब मान लो इतने हजारों साल से मेल्ट करी ही नहीं है। एक ऐसी जगह पर जहां पर टेम्परेचर हमेशा इतना ठंडा रहता है कि वहां पर और आइस और स्नो आती जाती है और आइस को मेल्ट होने का टाइम नहीं मिल पाता। जैसे कि माउंटेन्स के टॉप पर, माउंटेन टॉप्स पर आपको Glaciers मिलेंगे या फिर आइसलैंड और अलास्का जैसी जगहों पर आपको Glaciers मिलेंगे। तो एक Glacier इतनी भारी और इतनी बड़ी कलेक्शन होती है आइस की कि ये अपने वजन की वजह से ही मूव करना शुरू कर देती है। सही सुना आपने, Glacier बेसिकली मूविंग आइस होती है या फिर फ्लोइंग आइस कह लो। जैसे रिवर फ्लोइंग वाटर होता है वैसे ही Glacier फ्लोइंग आइस होती है। जब ये Glaciers फ्लो करके पहाड़ी के नीचे आते हैं तो वहां पर टेम्परेचर थोड़ा ज्यादा होता है, आइस मेल्ट कर जाती है और इवेंचुअली इन Glacier से रिवर्स भी फॉर्म होती हैं। यही Glaciers नदियां बनाते हैं। एक इंटरेस्टिंग चीज यहां पर यह है दोस्तों कि जब एक Glacier फ्लो करता है तो उसके नीचे जो जमीन मौजूद है वहां पर जो भी पत्थर हैं, मिट्टी है, ग्रेवल है, उन्हें Glacier अपने साथ लेकर चलता है। अक्सर Glacier एक तरह से कन्वेयर बेल्ट की तरह एक्ट करता है, जैसे एयरपोर्ट पे जो सूटकेस लेकर जाने वाली बेल्ट होती है ना आपकी, वैसे ही उस बेल्ट की तरह एक्ट करता है Glacier इन पत्थरों और मिट्टी के लिए। ये इन्हें एक तरह से उठाकर आगे पटक देता है। इसी रीजन से जिस जगह से एक Glacier गुजरता है वहां पर अक्सर जमीन पर आसानी से दिख सकता है यहां से एक Glacier गुजरा है, लाइनें बन जाती हैं, पत्थर एक सर्टन तरीके से अरेंज हो जाते हैं। इसे कहा जाता है moraine फॉर्म होना। तो Glacier के साइडों में ये Moraines दिखेंगी और Glacier के एंड में भी ये Moraines दिखेंगी। एंड वाली Moraines को कहा जाता है टर्मिनल moraine. दूसरी चीज ये है दोस्तों कि जब कुछ Glaciers मेल्ट होते हैं तो उनके एंड पर एक ग्लेशियल लेक सी फॉर्म हो जाती है।
अगर उनसे कोई रिवर ऑलरेडी बन नहीं रही है तो। और ये Glacier का एंड है कि यहाँ पर एक लेक आ गई है क्योंकि यहाँ पर तापमान ज्यादा है, वो आइस पिघल कर पानी बन चुकी है। तो डायग्राम में देखो, Glacier, ग्लेशियल लेक और उसके एंड पर एक moraine, नेचुरल डैम सा जो Glacier ने खुद ही क्रिएट किया है। अब हम सब जानते हैं Climate Change की वजह से Glaciers का मेल्टिंग का रेट और भी तेजी से बढ़ने लग रहा है, और भी ज्यादा Glaciers मेल्ट होने लग रहे हैं, तो ऑब्वियस सी बात है और भी ज्यादा ये Glacial Lakes बनने लगेंगी जहां जहां Glaciers देखने को मिलते हैं। अब होता क्या है दोस्तों, कई बारी ये ग्लेशियल लेक के आगे जो moraine लगा है, ये नेचुरल बैरियर है, कई बार ये बैरियर टूट जाता है, landslide की वजह से हो सकता है, किसी Avalanche की वजह से हो सकता है, कोई छोटे अर्थक्वेक की वजह से हो सकता है, कई रीजंस हो सकते हैं इसके पीछे। ये भी हो सकता है कि Glacier का कोई पार्ट आके टूट कर लेक में गिर गया, जिसकी वजह से एकदम से इसकी वॉल्यूम बहुत ज्यादा बढ़ गई इस ग्लेशियल लेक के पानी की, और इसने moraine को तोड़ दिया, और ये moraine टूट गया तो ये नेचुरल डैम टूट गया, और ये जितना भी पानी इस ग्लेशियल लेक में मौजूद है ये सब नीचे जाएगा, एक फ्लड क्रिएट कर देगा। और इसे ही कहा जाता है दोस्तों Glacial Lake Outburst Flood, जो कि कुछ एक्सपर्ट्स का मानना है इस Uttarakhand के डिजास्टर में हुआ। लेकिन कुछ एक्सपर्ट्स का मानना है दोस्तों कि शायद ये रीजन नहीं था flash floods के पीछे। Professor H C Nainwal glaciologist हैं, इनका कहना है कि इस रीजन में ज्यादा Glacial Lakes मौजूद नहीं। और दूसरा रीजन ये ना होने के पीछे ये हो सकता है कि अभी विंटर्स का समय चल रहा है, ये जो Glacial Lake Outburst Floods होते हैं ये समर्स में ज्यादा होते हैं क्योंकि तब एक्चुअली में तापमान बढ़ता है, ग्लेशियल लेक में पानी ज्यादा आ जाता है और फ्लड ट्रिगर हो सकता है। तो क्या रीजन हो सकता है अगर ये Glacial Lake Outburst Flood reason नहीं है तो? एक दूसरी पॉसिबिलिटी ये बताई जा रही है कि नंदा देवी Glacier का ये पार्ट जो टूटा है ये काफी हाइट से गिरकर टूटा, और जब Glacier का पार्ट इतनी हाइट से नीचे गिरा तो उससे, उसके इंपैक्ट से बहुत हीट जनरेट हुई, जिससे कि ये आइस सारी मेल्ट कर गई, landslide ट्रिगर हुआ, एक Avalanche ट्रिगर हुआ, और इतना सारा पानी, इतनी सारी आइस एकदम से पानी बन गई, जिससे कि फ्लैश फ्लड आ गया। ये भी शायद से हो सकता है। एक तीसरी पॉसिबिलिटी ये बताई जा रही है कि पहले कोई Avalanche या landslide हुआ होगा जिसने पत्थरों को इस तरह से ऑब्स्ट्रक्ट कर दिया जिससे कि एक मेकशिफ्ट डैम क्रिएट हो गया, नेचुरल डैम क्रिएट हो गया, और वो नेचुरल डैम टूट गया हो जिसकी वजह से flash floods आए हो। तो ये एक्सप्लेन कर सकता है कि पहले कोई ग्लेशियल लेक क्यों नहीं दिखी। लेकिन इन तीनों में से कोई भी पॉसिबिलिटी हो, यहां पर यह चीज बड़ी क्लियर है कि ह्यूमंस का डायरेक्टली या इनडायरेक्टली इंपैक्ट रहा है इन नेचुरल डिजास्टर्स के पीछे। पहला और सबसे बड़ा रीजन तो Climate Change ही है, जिसकी वजह से Glaciers और पिघलने लग रहे हैं और इंटेंसिटी से पिघलने लग रहे हैं, और ज्यादा Glacial Lakes फॉर्म होंगी, जिससे ऐसे फ्लड्स आने के चांसेस आने वाले टाइम में और भी बढ़ते जाएंगे। एक रिसर्च ने बताया है Kathmandu based International Centre for Integrated Mountain Development की 36% जो वॉल्यूम है हिमालय के Glaciers में वो साल 2100 तक, खत्म हो जाएगी। और जैसे जैसे Climate Change बढ़ता जा रहा है, जो एवरेज टेम्परेचर अर्थ का इंक्रीज होता है वो बढ़ता जा रहा है, उतनी ही तेजी से मेल्टिंग की स्पीड भी बढ़ती जा रही है। एक और रिसर्च ने ऑब्जर्व किया था कि जो Glaciers का मेल्टिंग का रेट था 1975 से लेकर 2000 ईयर के बीच में, और जो 2000 ईयर के बाद से मेल्टिंग का रेट है वो दुगना हो चुका है। इस चीज का सोल्यूशन सुनने में सिंपल है, लेकिन करने में पता नहीं कितने साल कितने दशक लग जाएंगे। हमें Climate Change को होने से रोकना पड़ेगा। पेरिस क्लाइमेट एग्रीमेंट जो कि दुनिया भर की ऑलमोस्ट हर एक कंट्री ने साइन कर रखी है, उसकी प्लेजेस को फॉलो करना पड़ेगा हर एक कंट्री को। ज़्यादा से ज़्यादा कोशिश करी जाए इलेक्ट्रिक कार्स में स्विच करने की, रिन्यूएबल एनर्जी में स्विच करने की, और जो भी कार्बन डाइऑक्साइड के एमिशंस निकल रहे हैं अलग-अलग सोर्सेज से, उन्हें कम करने की कोशिश करी जाए। Climate Change के अलावा दूसरा इनडायरेक्ट इफेक्ट मैं कहूंगा और शॉर्ट टर्म है और, और ज्यादा डायरेक्ट है, जो एनवायरमेंटल डिस्ट्रक्शन हमें देखने को मिल रहा है। कहीं पर वो इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट्स के द्वारा किया जा रहा हो कि यहाँ पर ये और डैम्स बना दो और रिवर का जो नेचुरल फ्लो है उसे रिस्ट्रिक्ट करने की कोशिश करो, या फिर कहीं पर जंगल काट दो, ये सड़कें बना दो। इसका एक बड़ा एग्जाम्पल है सरकार के द्वारा बनाया जा रहा चार धाम हाईवे प्रोजेक्ट, जो कि करंटली अंडर कंस्ट्रक्शन है। बहुत से इकोलॉजिस्ट और एक्सपर्ट्स ने इस पर सवाल उठाए हैं कि ये इको सेंसिटिव जोन में बनाया जा रहा है, जो कि Uttarakhand की पूरी इकोलॉजी के लिए आने वाले टाइम में बहुत नुकसानदायक हो सकता है। इनफैक्ट कई एक्सपर्ट्स ने तो ये भी कहा है कि सरकार ने लीगल लूपहोल्स का इस्तेमाल किया, एनवायरमेंटल इंपैक्ट असेसमेंट को बाईपास किया। जो असेसमेंट किया जाता है ये देखने के लिए कि ये जो हाईवे बनाया जाएगा, जो भी इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट बनाया जाएगा, उसका इंपैक्ट क्या पहुंचेगा वहां की लोकल एनवायरमेंट पर। अब बात क्या है दोस्तों, लॉजिक बड़ा सिंपल है। जब पेड़ काट कर आप सड़कें बनाओगे तो landslide होने के चांसेस ज्यादा बढ़ जाएंगे। पेड़ों की रूट्स सॉइल को इकट्ठा रखने में मदद करती हैं, Avalanches के लिए भी एज अ बैरियर एक्ट करती हैं और Landslides के लिए भी एज अ बैरियर एक्ट करती हैं। हालांकि सुप्रीम कोर्ट ने यहां पर कोशिश जरूर करी है एनवायरमेंटल डैमेज को कम करने की कुछ हद तक, ये ऑर्डर पास करके कि नैरो विड्थ करी जाए इस हाईवे की। ऐसे केसेस में सोल्यूशन यही है दोस्तों कि हम जनता को यहां पर अपनी आवाज उठानी चाहिए। जब भी हम सरकार को ऐसी डेवलपमेंट करते हुए देखें, ऐसे प्रोजेक्ट्स बनाते हुए देखें जहां पर जो नुकसान उस प्रोजेक्ट से निकल रहा है वो कहीं ज्यादा है एज कंपेयर टू जो बेनिफिट उस प्रोजेक्ट से आएगा। चाहे आप आरे फॉरेस्ट का एग्जाम्पल ले लो, चाहे गोवा में Mollem वाला एग्जाम्पल ले लो, चाहे ये चार धाम प्रोजेक्ट हो। एडिशनली इन सॉल्यूशंस के अलावा एक तीसरा टेक्निकल सॉल्यूशन भी है इन प्रॉब्लम्स को अवॉइड करने के लिए, जो स्पेसिफिकली ग्लेशियल फ्लड वाली प्रॉब्लम को एड्रेस करता है। ये जो Glacial Lakes फॉर्म होती हैं, अगर इन्हें पहले से ऑब्जर्व किया जाए, असेस किया जाए कि कहां कहां पर ये फॉर्म होने लग रही हैं, प्रिडिक्ट किया जाए मैथमेटिकल मॉडल्स के थ्रू कि ये, ये वाला Glacier से अब ये ग्लेशियल लेक फॉर्म होगी, इसका moraine इतना अच्छा नहीं है, यहाँ पर रिस्क बहुत ज्यादा है एक ग्लेशियल फ्लड आउटब्रेक होने का, आउटबर्स्ट होने का, तो उसके लिए सिंपल इंजीनियरिंग रिलेटेड सॉल्यूशंस हैं यहाँ पर। ग्लेशियल लेक के फटने का इंतजार करने से पहले ही हम ग्लेशियल लेक को ड्रेन करना शुरू कर दे, उसके साइड से एक कैनाल निकाल दे जिससे कि पानी वहां से ही ड्रेन होकर निकल जाए और ये पानी इकट्ठा ना होते रहे एक दिन फटने के लिए। तो इन टेक्निकल सॉल्यूशंस के लिए सरकार को अपनी रिमोट सेंसिंग टेक्नोलॉजी इंप्रूव करनी पड़ेगी कि आइडेंटिफाई कर पाए कि कहां कहां पर Glacial Lakes हैं और फिर कंप्यूटर सिमुलेशंस बना पाए कि कैसे कहां पर सबसे ज्यादा रिस्क हमें यहां पर देखने को मिलता है और उसे कैसे अवॉइड किया जा सकता है। बस बात यह है दोस्तों कि इन सारे सॉल्यूशंस पे हमें आज से काम करना शुरू करना पड़ेगा ताकि ऐसे डिजास्टर्स फ्यूचर में ना हो, और अगर हो भी तो हम उसके लिए पहले से ही प्रिपेयर्ड हों। यहां पर आपकी क्या राय है दोस्तों, आप नीचे कमेंट्स में लिखकर बता सकते हैं। उम्मीद करता हूं आपको ये छोटा सा एजुकेशनल वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। पसंद आया तो वीडियो को शेयर कीजिए और अगर आपको मेरा काम पसंद आता है मुझे सपोर्ट कर सकते हैं Patreon dot com slash Dhruv Rathee पर या Youtube पे मेंबर बन के ज्वाइन बटन क्लिक करके। मिलते हैं अगले वीडियो में। बहुत बहुत धन्यवाद।